हाय, Pallavi's Lifestyle में आपका स्वागत है। मैं हूँ पल्लवी। तो आज मैं लेकर आई हूँ बिल्कुल आसान तरीके से हम घर में cake कैसे बना सकते हैं। तो इसके लिए आपको कोई टूल्स की ज़रूरत नहीं है, ना ही किसी नोजल की। तो चलिए आज मैं आपको दिखाती हूँ आसानी से इसको कैसे बनाएंगे। इसके लिए सबसे पहले मैंने लिया है इधर chocolate बेस। तो ये देखिए, मैंने chocolate बेस को ऐसे कट करके लिया है। मैंने इसके ऊपर डाला है आइसिंग शुगर सिरप। तो ये देखिए, आप आपको कौन से भी फ्लेवर का आइसिंग सिरप यूज़ कर सकते हैं। इसके ऊपर मैंने डाला है व्हिपिंग क्रीम। व्हिपिंग क्रीम को हमको ऐसे अच्छी तरह फैला के लेना है। तो देखिए, बिल्कुल आसानी से आप इसको बिल्कुल 10 मिनट में ही बना सकते हैं। तो मैंने इधर व्हिपिंग क्रीम डाल के लिया है। तो चलिए इसके ऊपर हम डाल रखेंगे दूसरा chocolate बेस। इसके ऊपर का थोड़ा सा chocolate बेस मैंने कट करके लिया है, ये देखिए। तो अब इसके ऊपर मैंने शुगर सिरप डाल के लिया है। इसके ऊपर हम फिर से डालेंगे व्हिपिंग क्रीम। तो ये देखिए, अगर आपको व्हिपिंग क्रीम कैसे बनानी है देखनी है तो मेरी चैनल पे इसकी बहुत सी वीडियो है, इसको देख सकते हैं। और chocolate बेस भी कैसे बनाना है इसको भी आप देख सकते हैं। तो आप इसको ऐसे आसानी से इसको ऐसे फैला के लेना है हमको। तो देखिए, बिल्कुल आसानी से आप इसको ऐसे फैला के ले सकते हैं। ये देखिए, तो इस तरह से मैंने इसको फैला के लिया है, देखिए। तो चलिए, मैंने एक पाइपिंग बैग में ऐसे व्हिपिंग क्रीम भर के लिया है। इसमें मैंने थोड़ा सा येलो कलर डाल के लिया है। तो ये देखिए, मैंने इसको सिर्फ आसानी से ऐसे राउंड राउंड करके इसको ऐसे घुमा के लिया है। तो बिल्कुल आसान टिप है, आप इसको ऐसे ज़रूर बनाइए। तो ये देखिए, अब आपको दूसरा कलर यूज़ करना है। तो इसके लिए उसी पाइपिंग बैग में मैंने और थोड़ा सा व्हिपिंग क्रीम डाल के इसमें थोड़ा सा ऑरेंज कलर ऐसे भर के लिया है। तो जिस जगह हमने छोड़ा है उस जगह ऐसे हमको गोल घुमाते हुए फिर ये व्हिपिंग क्रीम ऐसे डाल के लेनी है। तो ये देखिए, बहुत ही आसानी है। आप अगर फर्स्ट टाइम भी ये cake बना रहे हैं तो बहुत ही आसानी से आपको इसको बना सकते हैं। तो ये देखिए, मैंने ऐसे बना के लिया है। और अब टूथपिक का नहीं तो ऐसे आप इसको ऐसे डिज़ाइन बना के ले सकते हैं, चाहे जैसे। तो अब अपोजिट डायरेक्शन में हम इसको ऐसे डिज़ाइन बना के लेंगे। तो ये देखिए, लग रही है ना बिल्कुल बाहर जैसी cake, और भी सिर्फ 10 मिनट में मैंने बना के लिए। आप इस पे अलग अलग ऐसे डेकोरेशन कर सकते हैं। बचा हुआ व्हिपिंग क्रीम मैंने ऐसे साइड को ऐसे लगा के लिया है। और मैंने पहले बताया था ना, जो मैंने cake कट करके लिया है, cake कट के लिया था, उसको मैंने ऐसे क्रम्बल्स बना के लिए हैं और एक क्रम्बल्स में ऐसे साइड को लगा रही हूँ। अगर इसके आपको क्रम्बल्स नहीं लगाने हैं तो आप इसमें chocolate का भी यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए अब इसके ऊपर हम डालेंगे चेरीज। तो आप इसे चेरीज से इस cake को सजा सकते हैं। तो देखिए कितना मस्त cake तैयार हो चुका है ना। तो आप ये ज़रूर बनाइए। मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और आपको मेरी ये cake रेसिपी कैसी लगी मुझको ज़रूर बताइए। ये देखिए कितना मस्त लग रहा है ना। तो आसानी से आप इसको 10 मिनट में घर में बना सकते हैं। तो मेरी ये वीडियो लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद। Thanks for watching.